हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? आपका अपने यूट्यूब चैनल पर मैं रवि आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम लोग Ancient history में यानी प्राचीन इतिहास में आज हम लोग पढ़ेंगे प्रागैतिहासिक काल। इससे पहले वाले वीडियो, अ, में हम लोग पढ़े थे प्राचीन इतिहास के स्रोत। अगर वीडियो वो नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उस वीडियो को पहले देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जा रहा है, वहाँ से आप देख लीजिएगा। आइए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज का जो टॉपिक है प्रागैतिहासिक काल। अ, चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। थोड़ा जूम कर लेते हैं ताकि आपको आसानी से दिखाई दे सके। तो आज का जो टॉपिक है, मानव की उत्पत्ति और विकास कैसे हुआ था। अधिकांश विद्वानों का मत है, मानना है कि आज से लगभग 10 लाख वर्ष पूर्व या इससे भी पहले, इससे पहले यानी नर वानर यानी प्राइमेट्स से ही ऐसे प्राणी का जन्म हुआ जो मानव के समान था। ठीक है, आज से 10 साल पहले, सॉरी 10 लाख वर्ष पूर्व वो नर वानर का जन्म होता है कि ऐसे ही कर कर जो है वह, अ, मानव के समान वो जन्म लेते हैं। धीरे धीरे जो है ये प्राणी वृक्षों से उतरकर, देखिए सबसे पहले जब मानव जन्म लेते हैं, ठीक है, तो वृक्षों पर रहना शुरू करते हैं। धीरे धीरे वो उतरकर पिछले वाले पैरों पर खड़े होकर चलना सीख गए। देखिए पहले जो मानव हुआ करते थे वो चारों पैर से चलते थे। देखिए दो पैर और दो हाथ है ना अभी के मानव को, तो ये चारों से, जैसे बंदर कैसे चलता है उसी तरह चलते थे। और पहले का मानव में जो है वह बहुत बड़ा बड़ा बाल, अ, टाइप के निकला होता था और, अ, जो है वह, अ, सिकुड़ कर चलते थे, यानी निहुड़ कर चलते थे, अ, ठीक है। तो और भी देखिएगा तो पृथ्वी पर ही रहने लगे। देखिए सबसे पहले वृक्षों से उतरकर वह पिछले वाले पैर पर, अ, खड़े हुए, उसके बाद, अ, पृथ्वी पर वो रहने लगे। ठीक है, अस्थायी तो नहीं रहने लगे, लेकिन पृथ्वी पर, अ, पेड़ पर से उतरकर वो पृथ्वी पर रहने लगे। ठीक है, तो कुछ इस तरह से विकास हुआ है। आइए नेक्स्ट पॉइंट है कि इनका जीवाश्म भारत में नहीं मिला है। इनका जो है प्रमाण है वो भारत में नहीं मिला है। मानव के प्राचीनतम अस्तित्व का संकेत द्वितीयक यानी हिमावतन ग्लेशिएशन काल में बताया जाने वाला संचायों में मिले पत्थर के औजारों से मिलता है, जिसका काल लगभग 2.5 लाख वर्ष ईस्वी पूर्व रखा जा, अ, सकता है। ठीक है, तो आज से हर 2,50,000 पूर्व इसका काल देखने को मिलता है। ठीक है, चलिए आइए थोड़ा यहाँ पे हम देख लेते हैं दोस्तों प्राइम।
प्राइमेस्ट क्या है? तो प्राइमेस्ट का अर्थ होता है नर वानर, जिसके अंतर्गत बंदरों, लंगूरों, वनमानुषों तथा इसके स्तनधारी जीवों को शामिल किया जाता है। प्राइमेस्ट की, की से ही आधुनिक मानव का विकास हुआ है हुआ है। तो आधुनिक मानव का विकास जो कि प्राइम सॉरी प्राइमेट्स से हुआ है, ऐसे प्राणी आज से आज से देखा जाए तो 80 लाख वर्ष पूर्व अफ्रीका में निवास करता था। आज से देखा जाए तो 80 लाख वर्ष पूर्व अफ्रीका में निवास करता था, भारत में नहीं था। ठीक है, चलिए, लेकिन हाल में महाराष्ट्र के बोरी नामक स्थल से जिन तथ्यों की रिपोर्ट मिली है उसके अनुसार मानव की उत्पत्ति और और भी पहले चौदह लाख वर्ष पूर्व रखी जाती है, सॉरी पूर्व रखी जाती है। इस इस विषय पर और खोज की आवश्यकता है, इस विषय पर और खोज की आवश्यकता है। ज्ञातव्य है कि हो ज्ञातव्य हो कि अफ्रीका की अपेक्षा भारत में मानव के बाद में बसे, हालांकि हालांकि सॉरी हाला हालांकि उपमहाद्वीप का पाषाण तकनीकी मोटे तौर पर उसी तरह विकसित हुए हैं जिस तरह अफ्रीका में हुए हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है कि जिस काल की जानकारी के लिए लिखित प्रमाण लिखित और प्रामाणिक साधन उपलब्ध है हैं उस उसे विद्वानों ने ऐतिहासिक काल कहा। यानी कोई लिखित साक्ष्य, यानी उस समय का कोई प्रमाण मिलता है लिखित साक्ष्य, तो उसके आधार पर विद्वानों ने ऐतिहासिक काल कहा। उस काल को क्या कहा जाता है? ऐतिहासिक काल के नाम से जाना जाता है। तो हम लोग दोस्तों यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट है जो कि आप लोग, ये रॉबर्ट ब्रूसफुट जी हैं, देख सकते हैं आप, इमेज है। तो आइए रॉबर्ट ब्रूसफुट के बारे में हम लोग थोड़ा चर्चा करते हैं। तो प्रागैतिहासिक पुरातत्व के जनक है रॉबर्ट ब्रूसफुट। ठीक है, भारत में पुरापाषाण काल से संबंधित पुरातत्व खोज को को शुरू करने का श्रेय रॉबर्ट ब्रूसफुट को दिया जाता है और ये भू भारतीय भूगर्भिक वैज्ञानिक थे। ठीक है, सर्वेक्षण के रॉबर्ट ब्रूसफुट ने वर्तमान तमिलनाडु राज्य के चिंगलपुट चिंगलपुट जिला पल्लवरम चेन्नई मद्रास के निकट नामक स्थल 30 मई अठारह को लेटेराइट मिट्टी के जमाव से हस्त ठाकुर को सॉरी हस्त ठाकुर खोज निकाला था।
चलिए नेक्स्ट है, क्या दे रहा है, रॉबर्ट ब्रूस फुट भारत में प्रागैतिहासिक पुरातत्व के जनक है। ये आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं कि रॉबर्ट ब्रूस फुट प्रागैतिहासिक काल के पुरातत्व के जनक कौन है, तो रॉबर्ट ब्रूस फुट जी हैं, ठीक है। चलिए, रॉबर्ट ब्रूस फुट का जन्म 1834 में इंग्लैंड में हुआ। 29 वर्ष की अवस्था में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण से जुड़े थे। कोलकाता में दिसंबर 1912 में इनका निधन हुआ था, ठीक है। चलिए, रॉबर्ट ब्रूस फुट के बारे में हम लोग ने थोड़ा, अ, जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है वह वो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अगर दोस्तों आधुनिक अगर मानव पूछता है आपसे तो होमो सैपियंस आधुनिक मानव है, ठीक है, आधुनिक मानव होमो सैपियंस है। चलिए यहाँ पे थोड़ा हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे प्रस्तर युग, पाषाण काल और आदि मानव। देखिए प्रागैतिहासिक काल के जो औजार एवं हथियार प्राप्त हुए हैं वे पत्थर, पत्थर यानी पाषाण काल के है, इसलिए मानव इतिहास के प्रारंभिक, प्रारंभिक काल को पाषाण काल की संज्ञा दी जाती है। मानव के जो इतिहास है वो प्रारंभिक इतिहास को पत्थर का इतिहास यानी पाषाण काल के रूप में जाना जाता है, ठीक है। चलिए, जो कि उस समय के मानव औजार एवं हथियार से, अ, उन लोग परिचित थे और पत्थर से भी परिचित थे, इसलिए पत्थर का काल यानी पाषाण काल कहा जाता है, ठीक है। और विद्वानों ने पाषाण काल को तीन भागों में बांटा है, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल, ठीक है। आइए हम पूरा पाषाण काल की ओर आते हैं, इस पर चर्चा करते हैं। उससे पहले दोस्तों हम थोड़ा इंपॉर्टेंट आपको, अ, जो इसमें है दिया गया है वो हम थोड़ा दिखाना चाहते हैं। यहाँ पे देखिए आप, प्रागैतिहासिक काल का विभाजन, यहाँ से दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आप ये तीन को देख रहे हैं, ये पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल, ये पाषाण युग है, ठीक है। और देखिए नीचे देखिए, और ये तीन को आप देख रहे हैं, ताम्र, अ, ताम्रकालीन युग, कांस्य युग और लौह युग, ये तीनों धातु युग है। तो हम लोग इसमें क्या आपके लिए इम्पोर्टेंट है, पूरा पाषाण काल यानी प्राचीन पत्थर युग बोला जाता है, और इस काल में आठे आखेटक वो, अ, संग्रह का, अ, काल था, ठीक है। इस काल में मानव ने आखेटक और संग्रह काल का जीवन बिताया था और इनके खोजकर्ता रॉबर्ट ब्रूस फुट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल यानी मध्य पत्थर युग। पाषाण माने होता है पत्थर, मध्य माने मध्य बीच का, और युग माने काल। तो इनके खोजकर्ता जॉन, जॉन इरवर्स, सॉरी जॉन ईवार्स।
ईवास जी हैं। और इस काल में मानव ने आखेटक वो पशु पालक काल में बिताया है, ठीक है। चलिए नवपाषाण काल की बात करें तो नवपाषाण काल को नवीन पत्थर युग बोला जाता है और इनके खोजकर्ता डॉक्टर प्राइम रोज हैं। और इस काल में मानव ने प्रथम खाद्य उत्पादन पहिए और कृषि का आविष्कार किया था, ठीक है, नवपाषाण काल में। और दोस्तों हम लोग धातु युग यानी इसका बात करते हैं तो ताम्रकालीन युग, ताम्रकालीन यानी ताम्र मन तांबा प्लस पत्थर को मिलाकर तांबा का निर्माण होता था। और इस ताम्रकालीन युग में मानव ने तांबा का प्रयोग किया था, यानी तांबा से वो औजार बनाने का जो उन, उन, उन्होंने सीखा था। चलिए नेक्स्ट है कांस्य युग। कांस्य युग तांबा प्लस टीन यानी तांबा प्लस टीन को मिलाकर कांस्य बनाया जाता था। और इस युग में मानव कांस्य का प्रयोग सिंधु सभ्यता में करता है, ठीक है। इससे पहले ताम्रकालीन या नवपाषाण काल मध्य, इसमें देखिए तो नहीं है। कांस्य युग यानी सिंधु घाटी सभ्यता में मानव कांस्य का कांस्य से परिचित होता है और तांबा प्लस टीन को मिलाकर कांस्य का निर्माण करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है लौह युग। लौह युग का मानव द्वारा प्रयोग वैदिक काल में होता है और वैदिक काल में लोहे का प्रयोग करना मानव जानते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है कि पत्थरों के टुकड़ों से निर्मित घरों को शैलाश्रय कहा जाता था। बार बार इस एग्जाम में पूछा जाता है कि शैलाश्रय किसको कहा जाता है, तो पत्थरों के टुकड़े निर्मित जो घर होते थे उसको शैलाश्रय कहा जाता है, ठीक है। चलिए चलिए हम आगे आते हैं। यहाँ पे हम देखते हैं पुरापाषाण काल। उसके बाद दोस्तों पुरापाषाण काल हम देखेंगे और पुरापाषाण काल को भी तीन भागों में बांटा गया है। पुरापाषाण काल को तीन भागों में बांटा गया है, निम्न पुरापाषाण काल, मध्य पुरापाषाण काल और उच्च पुरापाषाण काल, देख सकते हैं, ठीक है। तो आइए हम पुरापाषाण काल से क्या-क्या इंपॉर्टेंट है आपके लिए उसको हम लोग एकत्रित कर, करेंगे। चलिए, पैलियोलिथिक ग्रीक भाषा का शब्द है जिसमें पैलियोस का अर्थ है प्राचीन एवं लिथेस का अर्थ है पा, पाषाण, ठीक है। और इसका इस इस काल में देखा जाए तो मानव ने आखेटक एवं खाद्य संग्रह का काल के रूप में बिताया या रूप में जाना जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, भारत में पुरापाषाणकालीन मनुष्य के शारीरिक अवशेष अवशेष कहीं से नहीं प्राप्त हुए हैं क्योंकि इसका कोई अस्थायी निवास नहीं था।
चलिए नेक्स्ट है, देखिए पूरा पाषाण काल में मानव का अस्थायी निवास नहीं था, वो एक जगह से दूसरे जगह भ्रमण करते रहते थे, आज यहाँ तो कल वहाँ तो परसों वहाँ। तो अस्थायी निवास मानव का पूरा पाषाण काल में देखने को नहीं मिलता है। चलिए नेक्स्ट है कि मनुष्य का जीवन पूर्ण रूप रूप प्राकृतिक पर निर्भर था, वे आखेटक और शिकार, यानी आखेटक को ही शिकार बोला जाता है, और वो पूर्ण रूप से प्राकृतिक पर निर्भर थे और वो शिकार कर कर अपना भोजन प्राप्त करते थे, यानी कंद सॉरी कंदमूल प्राप्त करते थे। चलिए नेक्स्ट है कि इस काल में मानव को अग्नि का ज्ञान, जो कि आग का आविष्कार एक लाख ईस्वी पूर्व था, परंतु अग्नि के प्रयोग से अनभिज्ञ थे। देखिए पूरा पाषाण काल में मानव के पास आग का ज्ञान था, लेकिन आग से वो लोग अनभिज्ञ थे, इसका उपयोग करना नहीं जानते थे। तो पूरा पाषाण काल में था, तो इस एग्जाम में क्वेश्चन बन जाता है कि आग का आविष्कार जो है वह किस समय हुआ था, तो पूरा पाषाण काल में हुआ था, ठीक है, और यूज करना सही ढंग से नहीं जानते थे। चलिए नेक्स्ट है कि इस युग को तीन भागों में बांटा, पूरा पाषाण काल को तीन भागों में बांटा गया है, निम्न पूरा पाषाण काल, मध्य पूरा पाषाण काल और उच्च पूरा पाषाण काल। आइए हम सबसे पहले निम्न पूरा पाषाण की ओर चलते हैं। तो निम्न पूरा पाषाण काल में दोस्तों आपको इंपॉर्टेंट है, थोड़ा हम लोग जूम कर लेते हैं दोस्तों, ठीक है। चलिए, इस काल से मानव मूलतः क्वार्ट्जाइट पत्थर का उपयोग करते इस काल के उपकरणों को दो भागों में विभक्त किया जाता है। तो देखिए निम्न पुरापाषाण काल में मानव ने क्वार्ट्जाइट पत्थर का उपयोग कर कर वो शिकार करते थे, ठीक है। चलिए, और इस काल को जो है वह दो भागों में बांटा गया है, पहला चापर और दूसरा हैंड। चापर माने होता था चापिंग पेबुल संस्कृति, हैंड माने होता था एक्सस संस्कृति, ठीक है। इसके उपकरण सर्वप्रथम पंजाब, पंजाब की सोहन नदी घाटी से प्राप्त हुए हैं, इसी कारण सोहन संस्कृति भी कहा जाता है, इसी कारण से सोहन संस्कृति के भी नाम से जाना जाता है, ठीक है। चाप, चापर जो है वह पंजाब के सोहन नदी घाटी से प्राप्त हुआ है, इसलिए सोहन संस्कृति के रूप में जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट है हैंड। इसके उपकरण सर्वप्रथम मद्रास में प्राप्त हुए हैं, अ, मद्रास में प्राप्त हुए हैं जो कि, अ, समीप है बा, बा, बाद, बादम दूराई तथा अतिरमपक्कम से, अ, प्राप्त हुए हैं। देखिए मद्रास में अतिरमपक्कम से ये प्राप्त हुए हैं। साधारण पत्थर से, अ, पत्थर से को, कोर तथा फ्लेस फ्ले सॉरी फ्लेक प्रणाली द्वारा निर्मित किए गए गए हैं। इस, इसे मद्रास संस्कृति के भी नाम से जानता है। देखिए मद्रास में हुआ है तो मद्रास संस्कृति के नाम से जाना। हैंड कहाँ से, हैंड कहाँ से मिला है? मद्रास से, इसलिए मद्रास संस्कृति के नाम से जाना जाता है। और जो है वह चापड़ कहाँ से मिला हुआ है? तो सोहन नदी घाटी से मिला हुआ है, इसे सोहन संस्कृति के नाम से जाना जाता है। ठीक है, चलिए सर्वप्रथम रॉबर्ट ब्रूस फुड ने अठारह ईस्वी में मद्रास के पास पल्लवरम एक जगह है नामक स्थान से प्रथम हैंड एक्स एक्स की हाथ की कुल्हाड़ी यहाँ से मिलता है। ठीक है, कहाँ से दोस्तों? जो कि रॉबर्ट ब्रूस फुड को पल्लवरम मद्रास में पड़ता है, यहाँ से हैंड हैंड की कुल्हाड़ी यानी हाथ की कुल्हाड़ी प्राप्त होता है। चलिए नेक्स्ट है, उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में अरुण सोनकिया ने मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में स्थित हथनौरा नर्मदा नदी नदी घाटी से मानव को, मानव का जो है कपाल यानी खोपड़ी का जीवाश्म प्राप्त प्राप्त हुआ, जो कि भारत भारत में प्राप्त मानव अवशेष का प्राचीन, प्राचीनम साक्ष्य है। देखिए उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में मध्य प्रदेश में एक जगह है हथनौरा, हथनौरा जो कि नर्मदा घा नर्मदा नदी के घाटी में पड़ता है और यहाँ से मानव के खोपड़ी के कंकाल प्राप्त हुए हैं। ठीक है, चलिए मध्य पाषाण काल की बात करें तो मध्य पाषाण काल, मध्य पाषाण काल काल में क्वार्टजाइट पत्थरों पत्थरों के स्थान पर देखिए जो है वह निम्न पुरापाषाण काल में क्वार्टजाइट पत्थर का प्रयोग करते थे, लेकिन मध्य पाषाण काल में आए तो जय जैस्पर चार्ट फी फिल फिलेट के पत्थर का प्रयुक्त सॉरी प्रयुक्त होने लगा। तो क्वार्टजाइट को छोड़कर इन्होंने इसका प्रयोग शुरू किया। चलिए नेक्स्ट है कि फल फलकों की अधिक अधिकता के कारण इस काल को हंस मुख धीर धीरज लाल संकालियाय ने इसे फलन सॉरी फलक संस्कृति की संज्ञा दी दी जाती है। फलक फलक एक प्रकार का औजार होता होता है जिसे पत्थर को तोड़कर बनाया जाता है। चलिए हम लोग दोस्तों बात करेंगे उच्च उच्च पुरापाषाण काल। तो उच्च पुरापाषाण काल देखिए पुरापाषाण काल को तीन भागों में बांटा गया है। एक है निम्न पुरापाषाण काल, उच्च पुरापाषाण काल और मध्य पुरापाषाण काल, ठीक है। चलिए बात करते हैं इस युग के उपकरण जो है वो ब्लेड, ब्लेड होते थे, ठीक है। तो देखिए कैसे मानव ने धीरे धीरे विकास करना शुरू किया। देखिए पहले में क्वार्टजाइट, दूसरे में जो है वह, वह जै, जैस्पर चार्ट फी, फिलेट का यूज और तीसरे में ब्लेड का यूज। और इसमें मानव ने विश्वव्यापी संदर्भ, संदर्भ में जिसकी दो, दो विलक्षणताएं हैं, एक में है दोस्तों नए चमक, चमक उपयोग की स्थापना, दूसरा में आधुनिक प्रारूप, प्रारूप के मानव होमो सैपियंस का सर्वप्रथम उदय हुआ, ठीक है। तो उच्च पुरापाषाण काल से आपको इतना याद रखना है। और दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये आपको जो है वह अच्छा लगा होगा। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे कैसे सजाया गया है, थोड़ा इसको हम लोग दोस्तों देख लेते हैं। देखिए पुरापाषाण युग के क्षेत्र का वर्गीकरण। देखिए पुरापाषाण को तीन भागों में बांटा गया है, निम्न पुरापाषाण काल, मध्य पुरापाषाण काल और उच्च पुरापाषाण काल। इसमें देखा जाए तो फलक संस्कृति, इसमें देखा जाए तो साल्क संस्कृति, इसमें देखा जाए तो साल्क और फलक संस्कृति दोनों हैं, ठीक है। देखिए फलक संस्कृति, फलक संस्कृति की बात करें तो सोहन नदी घाटी, सोहन नदी घाटी यानी सोहन नदी घाटी कहाँ है? पाकिस्तान में है, जो कि सोहन नदी, सोहन संस्कृति के भी नाम से जाना जाता है, ठीक है। यहाँ पे चा, चापड़, चापड़ का यहाँ पे प्रयोग किया गया था। और देखिए यहाँ पे आ, फलक की बात करें, फलक तो यहाँ पे सोहन नदी और एक बोलन घाटी जो कि मिर्जापुर में है। साल की संस्कृति की बात करें तो साल संस्कृति को जो है वह चार भागों में बांटा गया है। पहला सोहन नदी घाटी, बोलन, बोलन घाटी, नर्मदा घाटी और तुंगभद्रा, ठीक है। साल्क संस्कृति को दोस्तों चार, चार वर्गों में विभाजित किया गया है। पहला सोहन घाटी, दूसरा बोलन घाटी, नर्मदा घाटी और जो है वह तुंगर, तुंगभद्रा घाटी। या साल्क संस्कृति चार क्षेत्रों में विभाजित थे। आइए हम बात करते हैं उच्च पुरापाषाण काल को। तो उच्च पुरापाषाण काल यानी साल्क और फलक दोनों को मिलाकर यानी निम्न पूरा मध्य पुरापाषाण काल को मिलाकर जो है उच्च पुरापाषाण युग का जो है वह निर्माण होता है। और यहाँ पे देखा जाए तो दोनों साल्क सॉरी फलक और फलक और साल्क संस्कृति यहाँ पे देखने को मिलता है। यहाँ बात करें दोस्तों तो यहाँ पे कई स्थान से वर्गीकरण मिला हुआ है, जैसे बोलन घाटी, छोटा नागपुर पठार, मध्य भारत, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश। तो बहुत ऐसे जगह है जहाँ से इसका वर्गीकरण देखने को मिलता है उच्च, उच्च पुरापाषाण काल।
तो दोस्तों हम लोग आज के लिए इतना ही रहने देते हैं और उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों हम लोग यहाँ पे थोड़ा देख लेते हैं, ये का है कि इम्पोर्टेंट है आपको, आपके लिए। होमो, होमो क्या होता था दोस्तों? देखिए, होमो लालिनी भाषा का एक शब्द है जिसका अर्थ होता है आदमी। इससे पुरुष और स्त्री दोनों, इसमें जो है वह पुरुष स्त्री दोनों शामिल है। होमो कई प्रजातियों में उसके गुण के अनुसार वर्गीकृत किया जाता था। ठीक है, देखिए होमो हैबिलिस, होमो हैबिलिस यानी औजार बनाने वाला मानव, होमो एरेक्ट्स, एरेक्टर्स यानी सीधे खड़े होने वाला मानव, होमो सैपियंस यानी चिंतनशील आधुनिक मानव। तो होमो सैपियंस ये आधुनिक मानव है जो कि चिंतनशील मानव है। तो I hope यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। और दोस्तों यह जो है वह प्राचीन इतिहास यानी Ancient history का आज हम लोग ने प्रागैतिहासिक काल को कवर किया है और धीरे-धीरे हम नेक्स्ट कर कर ये बुक को समाप्त करेंगे और पूरी गहराई में पढ़ने का प्रयास हम लोग इस बुक से कर रहे हैं। और उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छा भी लगा होगा। और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब, लाइक और दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। चलिए हम लोग फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। नमस्कार।